नमस्कार साथियों आज के इस वीडियो में हम अक्षे तृतिया के बारे में जानेंगे अक्षे तृतिया को इस्तानिय भाषा में हम आखातीज कहते हैं ये भारतिय संस्क्रती का एक महत्रपूर्ण पौर्व है हर साल वैशाख शुक्ल पक्ष की तृतियाति थिखुम ये तुहार मनाया जाता है। अक्षे का साब्दी कर्थ होता है जो कभी शय नहीं। इसे अनंत अक्षुन फल दाय कहा जाता है। अक्षय महुरत होने के कारण ये स्वयम सिद्ध महुरत माना गया है। जिसे हमार इस्ताने भाषा में अबूज सावा कहते हैं। इसलिए अनेक शुबकारे इस दिन बिना किसी पूछताच के हम कर सकते हैं। विवा करना, ग्रय प्रवेश करना, सोना खरेदना, नया वाहन खरेदना, पद बहार गरन करना। यह सब काम हम इस दिन करते हैं। इस दिन कुछ पुराने तथे भी धुड़ेवे हैं इस दिन से, उन पुराने तथ्यों की हम विश्तार से चर्चा करते हैं। इसमें पहला आता है कि अक्षे त्रत्या के दिन ही भगवान नर्ण नारायन सहीत परशुराम और है गिरिव का अवतार हुआ था। बद्री नारायन मंदिर के कपाट भी इसी दिन खुटते हैं। मा गंगा का उतरण आखातीज के दिन ही हुआ था प्रत्वी पर। इसी दिन सुदामा जो हैं अपने बाल सखा भगवान पृष्ण से मिलने मथुरा पहुँचे थे। इसी दिन सत्यूग और त्रेता यूग का प्रारंब हुआ और द्वापर यूग का समापन भी इसी दिन हुआ था। इसलिए से युगादी त्रेतिया भी कहते हैं। अक्षेत रतिया के दिन से ही वेद व्याश और भगवान गनेश ने महा भारत गरंत लिखना शुरू किया था। ब्रमा जी के पुत्र अक्षे गुमार का जन भी अक्षेत रतिया के दिन माना जाता है। गरिंदावन के जो बांके विहारी मंदिर हैं। उसमें केवल इसी दिन स्री विग्रह चरण के दर्शन होते हैं। अनेठा साल भर वस्तर से ढखे रहते हैं। कुबेर को आज ही के दिन खजाना मिला था। विकानेट जिले का स्तापना दिवस भी अक्षेत रतिया का दिवस ही है। वहां पतंग्य उडाने का रिवाज है। इस महत्यपून पुरानिक और संस्कृतिक तोहार पर मेरी कुछ पंक्तियां आप सबको मंगल कामनाओं के लिए। फले फूले सबका व्यापार खुश रहें जाट जमीदार आरोग्य धन संपदा लेकर आया आखा तीज का तोहार। खेत सदा रहें हरें खलिहान हो धान भरें गया हो या गोरया सब के दुख दूर करें। गाम गलियों में छाया रहें हुमार आया आखा तीज का तोहार। बाजार भी हो खूब सजे मन हुसियत को तजे खुशी का दामन था सब मिल कर करें मजे। चहरे खिले खिले रहें गुलजार आया आखा तीज का तोहार। सब की अक्षय मंगल कामना के साथ। राम राम।